ओम शांति। तो जैसे अनुभव का परिचय लेना और आत्मा का परिचय लेने के बारे में इन्होंने एक प्रोग्राम रखा है यहाँ पे, तो मैं उसमें शामिल हुआ हूँ। तो मैं अपने आप को एक सौभाग्यशाली आत्मा समझता हूँ। तो सबसे पहले मेरा परिचय है, मैं एक शिक्षक हूँ, गवर्नमेंट जॉब में करता हूँ मैं। और दूसरा, बाबा के बिल्कुल पास ही मेरा यहाँ पे घर है और नाम मेरा राजपाल है। और मेरे युगल भी जो हैं बाबा से जुड़े हुए हैं, बाबा से उन्होंने भी ज्ञान लिया है। लेकिन ज्ञान लेने से पहले हमें अपने आप के बारे में पता नहीं था कि हम क्या चीज़ हैं और परमात्मा क्या चीज़ है। तो सबसे पहले अध्ययन इसी के ऊपर था। हम किसी भी गुरुओं के चक्कर में आज तक नहीं पड़े हैं। मेरी 48 ईयर की एज हो चुकी है। हमने हमारे जो हमारे परिवार हैं, लौकिक परिवार है और सगे संबंधी हैं, कोई भी हमारे गुरुओं के उसमें नहीं है। परमात्मा की कृपा से ये समझो कि हम उन्हीं कुल के हैं, देवी देवता कुल के ही मान के चलो अपने आप को। तो हम भक्ति में रहे हैं जी। जैसे तिरसठ वर्षों का हमें बताया गया, तिरसठ जन्मों का हमें बताया गया है जो हमें ज्ञान मिला है, तो उसी के अनुसार हम भक्ति में ही थे और भक्ति में पूरी तरह से लीन थे। एक तरह से सुबह शाम दोपहर हर समय मतलब परमात्मा का नाम लेना है, उनका पूजन करना है हर तरह से। जो विधि बताते थे, जैसे पंडित हैं हमारे, कुल पंडित हैं, कुल देवी है, कुल देवता है, उनको मानना, उसी के अनुसार हम चलते रहे हैं। तो ऐसा कुछ पता नहीं था कि हमें परमपिता परमात्मा भी मिल जाएंगे। एक आकर्षण का केंद्र रहा है ये हमारे लिए कि यहाँ पे हमारी कॉलोनी जो है ये पंचराम कॉलोनी के नाम से प्रसिद्ध है। तो इसी में मेरा मकान भी था। तो दस में मैंने मकान बनाया और बारह में यहाँ पे सेंटर का शिलान्यास हो गया। तो उस दौरान मुझे पता था वैसे थोड़ा सा मामूली संत के बारे में, brahmakumaris आश्रम विश्वविद्यालय के बारे में, कि ये कोई परमात्मा ज्ञान देते हैं। मेरे कोई मित्र थे जो कॉलेज टाइम में से मुझे बताते थे कि उनका ज्ञान लेना चाहिए, उनके सेंटर में जाना चाहिए सुबह शाम, वहाँ पे मुरली होती है, मुरली सुननी चाहिए। तो हमें ज्ञान ही नहीं था इस बारे में कि क्या होता है ये, क्या ज्ञान देते हैं। हम तो मगा भक्ति में लीन हैं, हम तो लगे हुए हैं, हमें क्या आवश्यकता है, हमारे सारे काम ठीक हो रहे हैं, कोई हमारे पास कष्ट नहीं आता है, आता है तो चला भी जाता है। मतलब पता नहीं था हमारे को, ज्ञान नहीं था जी। तो दूसरी बात कि मेरा मकान यहीं बन रहा था, तो मैं इसी धरती से जाता था निकल करके, तो मुझे नहीं पता था कि यहाँ पे भी आपका एक परमात्मा का जो है स्थान है यहाँ पे मिलने का।
तो पहले मेरी जो युगल थी वो भी शिक्षिका हैं, वो भी सरकारी स्कूल में जाते हैं वो भी, तो वो उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ रहती थी, बीमार बहुत ज़्यादा रहते थे वो, सिर में उनके बहुत ज़्यादा पेन होता था। स्कूल में जाते ही मैं उनको छोड़ के आता था, तो जाने के बाद मैं जैसे अपने स्थान पे पहुंचता था, थोड़ी दूर पे मेरा स्थान था, तो तभी फ़ोन आता था कि उनकी तबीयत ख़राब हो गई है कि आप आ जाओ जी, मास्टर जी आ जाओ, आपकी जो युगल है उनकी तबीयत ख़राब है, उनको ले जाओ आप। तो ऐसे ही चलता रहता था, जिनके सात आठ साल ऐसी प्रॉब्लम में रहे हम। तो फिर उसके लिए कहीं कहीं जगह से डॉक्टरों के हमें नंबर मिले हमारे को, या कॉन्टैक्ट नंबर मिले, मतलब स्थान मिले उनके जाने के लिए कि वहाँ जाओ, वहाँ से जल्दी ठीक हो जाएंगे आप, उनसे दवाई लो जल्दी ठीक हो जाएंगे। तो ऐसे चलते रहे, दवाइयाँ खाते रहे, यानी कि दिन में कम से कम चार बार दवाई खानी पड़ती थी, लेकिन वो बीमारी टस के मस नहीं हुई, वहीं की वहीं रही है। तो फिर हम यही बात करते थे कि हम इतनी पूजा अर्चना भी करते हैं, परमात्मा के हर एक त्यौहार मनाते हैं अच्छी तरह से, घर में पूजन करते हैं, सब काम श्रद्धा से करते हैं, लेकिन हमारी आवाज़ परमात्मा तक क्यों नहीं पहुंचती है? हमारे ऊपर की कष्ट की आते हैं, कितने कष्ट आ रहे हैं हमारे ऊपर। तो फिर यही आती थी बात कि परमपिता परमात्मा आओ, हमें बचाओ, हमारी रक्षा करो किसी तरह से। तो मेरे भाई जो बड़े भाई हैं मेरे, उन्होंने भी फिर brahmakumaris आश्रम विश्वविद्यालय से ज्ञान लिया, उन्होंने भी, वो भी उनके एक तरह से बच्चा बने हैं वो भी। तो उनका भी फ़ोन आना शुरू हो गया मेरे पास कि आप भी ज्वाइन कर लीजिए। तो मैंने उनको बताया कि हमारा तो यहाँ कॉलोनी में ही बन गया है। तो उन्होंने कहा कि आप तो बहुत ही भाग्यवान हो कि आपकी तो कॉलोनी में ही है, फिर आप जाया करो वहाँ पे, आते जाते रास्ते में पड़ता है, आप बाहर निकलते हैं कॉलोनी से। तो कह रहे जाना शुरू करो वहाँ पे। तो मेरे मन में आया कि पहले युगल को ही वहाँ भेजा जाए, क्योंकि मेरे मन में तो बहुत सारी ऐसी ऐसी भ्रांतियाँ थी, जैसे बाहर की भ्रांतियाँ बनी थी लोगों की कि जैसे वहाँ जाएंगे तो वहीं के वहीं के होकर रह जाते हैं, कि वो एक तरह से वहीं कर लेते हैं, वहीं बिठा लेते हैं, पता नहीं कैसी कैसी भ्रांतियाँ लोगों के मन में थी। तो वही मेरे मन में भरी हुई थी उस समय कि मन मेरा साफ नहीं था इस बारे में कि वो क्या ज्ञान, किस तरह के ज्ञान देंगे, क्या होता है। तो मैंने युगल का हौसला बढ़ाया कि आप जाइए वहाँ पे। साथ में मेरी एक मेरी पुत्री है, वो भी साथ में आना शुरू हो गई यहाँ पे। तो उन्होंने मेरे को कुछ नहीं बताया कि क्या कुछ हुआ आपके साथ वहाँ। छः महीने वो चलते रहे, छः महीने मैं साइलेंट रहा एक तरह से, मैं उसी में भक्ति में रहा अपने कि आप आ गए हो सेंटर से आ गए जी, ठीक है जी, आपने क्या वहाँ पे लिया, क्या आपको बताया, उन्होंने मेरे को कुछ नहीं बताना। लेकिन मेरे को लग रहा कि उन छः महीनों में जो दवाई की डोजेज थी वो बहुत कम हो गई जी, यानी कि वो दो टाइम पे रह गई, टू टाइम रह गई है वो, और फिर वो धीरे धीरे वो भी समाप्त होगी बिल्कुल ही छः महीने के बाद। मतलब वो दवाई लेना ही मतलब भूल गई तो भूल गई, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। तो मैंने कहा कि तो बड़ा अच्छा है जो आप वहाँ जाने लगे हैं और दवाइयाँ ही छूट गई हैं, दवाई नहीं लेने गए हैं, क्योंकि हर महीने दवाई लेने जाना पड़ता था। तो मेरे मन में बड़ा बड़ा हौसला बढ़ा कि तो वाकई में कुछ है भाई वहाँ पे तो, और मेरे को भी जाना चाहिए वहाँ पे।
तो यहीं पे जैसे भाई शिव कुमार जी भी बैठे थे डेराबस्सी वाले, तो वो खुद मेरे को लेने आए। यहाँ पे बारह जून उन्नीस सौ, दो हज़ार उन्नीस को प्रोग्राम था प्रदर्शनी का। यहीं पे बस स्टैंड में मधुबन से कुछ भाई आए हुए थे, भाई बहनें आए हुए थे, उन्होंने प्रदर्शनी का आयोजन किया हुआ था। तो उसमें ब्रह्म भोजन का प्रोग्राम भी यहाँ पे था। तो मेरी युगल यहीं पे थी, मेरी पुत्री भी यहीं पे थी। तो वो भाई को उन्होंने भेजा कि वो तो आएंगे नहीं, यहाँ आप ही लेके आओ उनको। तो वो खुद मेरे को लेने चले गए। तो मैं वहाँ पे घर में ही था। तो उन्होंने कहा कि चलो भाई आपको जाना पड़ेगा, सेंटर में बुला रहे हैं, वहीं खाना है आपका। मैं कोई बात नहीं, मैं आ जाऊँगा, थोड़ी पास ही है, अपने आप चल के आ जाऊँगा, कोई ऐसी बात नहीं, आप लेने आए हो। फिर वो मानने नहीं, नहीं, नहीं मैं लेके आऊँ, गाड़ी लेके आ रहा हूँ जी। मैं कहा लो मेरे लिए गाड़ी भी लेके आए आप, इतनी इतना हो गया आपने। मैं कहा अब चलना ही पड़ेगा। अभी मैंने सवा सात सात के साथ कपड़े पहने अपने और मैंने बैठ गया मैं गाड़ी में उनके साथ। तो मैं यहाँ सेंटर पे आया हूँ। सेंटर में मैंने ब्रह्म भोजन किया जी यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे दीदी किरण थी, उनसे मिला मैं, मोना दीदी थी उनसे मिला। तो उसके बाद प्रदर्शनी में भी मैं उनके साथ घूमता रहा, देखता रहा क्या बता रहे हैं क्या नहीं बता रहे हैं। तो वहाँ पे एक बाबा की फ़ोटो लगी थी, जैसे पीछे हमारे ब्रह्मा बाबा जी की फ़ोटो लगी है। तो इसको देख कर मैं ये शायद गुरु होंगे, मेरे मन में जो बात थी ये गुरु होंगे। मैं कहा ये कुछ होता होगा, क्या होता होगा मुझे नहीं पता। तो सेंटर में अंदर घूमा नहीं था, बाहर से बाहर ही मेरी बात हुई है। तो दीदी ने कहा कि आपने अगर कोर्स ज्वाइन करना है यहाँ पे तो सात दिन लगेंगे आपके, एक तरह से कोर्स ही है आपका वो सात दिन का, सुबह आओ चाहे शाम को आओ आप। तो फिर मैंने वो सात दिन का कोर्स शुरू किया जी कि आना चाहिए। जब मेरी पत्नी जो युगल है उनको इतनी अच्छी तबीयत हो गई है, उनकी खुश मिजाज रहने लग गई है, दवाई उनकी छूट गई है, तो मेरे को भी वहाँ जाना चाहिए। तब फिर मैंने यहाँ पे आना शुरू किया जी। मैंने कोर्स किया, दीदी से सात दिन का कोर्स किया अच्छी ढंग से। और जैसे जैसे उन्होंने धारणाएं बताई हैं उनको मैंने ग्रहण करने की कोशिश की है, अपने जीवन में लाने की कोशिश की है। उससे जो है मेरे जो मन था उसमें जो भ्रांतियाँ थी वो सारी की सारी समाप्त हो गई। जैसे ब्लैक बोर्ड को साफ़ कर देते हैं इस तरह से वो मेरा मन जो बिल्कुल साफ़ हो गया जी। जो भ्रांतियाँ मेरे अंदर भरी हुई थी सारी समाप्त हो गई। और उसके बाद मैंने आना जाना यहाँ पे शुरू कर दिया। अब दोनों युगल आते रहते हैं, सबके साथ आता रहता हूँ मैं। मेरी जो बच्ची है वो भी यहाँ आती रहती है, उसने स्टेज पे यहाँ प्रोग्राम भी दिए हैं। जब भी दीदी ने कहा आने के लिए वो डांस वगैरह कर लेती हैं बाबा के भजन के ऊपर, तो वो उसके गीतों पे उन्होंने डांस भी किया यहाँ पे जब जब प्रोग्राम हुए हैं दिनों के हिसाब से। तो दूसरा बहुत ही अच्छा लगा मेरे को ज्ञान प्राप्त करने के बाद कि हम क्या हैं, अपने बारे में पता लगा कि मैं कौन हूँ और मेरा कौन है, परमात्मा क्या चीज़ है, कैसा रूप है उनका। तो वो पता लगने से मन जो है बड़ा रोमांच हो गया मेरे मन में कि हमने जो पाना था वो पा लिया, जो मुझे पाना था वो मैंने पा लिया। तो उससे हम जुड़े रहे यहाँ पे। जैसे जैसे हर रोज़ मुरली आती थी, मुरली का भी हमें ये नहीं पता था कि क्या होती है मुरली, कि हमें तो बजाने वाली मुरली का ही पता होता था कि बजती है मुरली, बांसुरी बजाते हैं उसी को मुरली कहते हैं। ये नहीं पता था कि कोई कोई वक्तव्य होते हैं जो बोलते हैं।
तो उससे हमें पता लगा। फिर वो हर रोज़ हमें हर नया नया वरदान मिलना, स्लोगन मिलना, उस पर हमने अमल करना शुरू किया, वही अपने अंदर संकल्प बना के रखा। तो हर एक काम में हमारे जो काम थे वो सब काम ठीक होते रहते रहे हैं जी, अब तक हो रहे हैं।